Hello friends, welcome to Studywithkingproduction YouTube channel. दोस्तों, आज की ये वीडियो जो है आपके आने वाले किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इसी एक वीडियो में जो है हम लोग Speedy GK के रिवाइज योर सेल्फ वॉल्यूम 2 को पढ़ने वाले हैं और ये पार्ट 2 है। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट 1 को डिस्कस किया था, जिसमें कि हम लोगों ने पेज 1 यानी कि पेज 1 और पेज 2 को पढ़ा था, ठीक है। उसमें जो हम लोगों ने लगभग 85 प्रश्न को सॉल्व किया था, यानी कि 85 प्रश्न उसमें हम लोगों ने पढ़ा था। और आज के इस वीडियो में जो है हम लोग 85 या 90 के अप्रॉक्स में प्रश्नों को डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो गाइस चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करके। दोस्तों, अगर आप लोगों ने इस चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएँ, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले मिल सके। तो गाइस चलिए शुरू कर लेते हैं इस वीडियो को, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट।
तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, देखिए, भारत को श्रीलंका से अलग करता है कौन? तो भारत को जो है श्रीलंका से कौन अलग करेगा? पाक जल संधि या सुंडा जल संधि या डोवर जल संधि या होर्मुज जल संधि। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं और आपको बताना है कि भारत को श्रीलंका से अलग कौन करता है। तो भारत को जो है श्रीलंका से अलग करता है कौन? पाक जल संधि। कौन करता है? पाक जल संधि। नेक्स्ट देखिए, भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाती है किसके साथ? तो भारत जो है सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाएगी किसके साथ? चीन के साथ या नेपाल के साथ या भूटान के साथ या बांग्लादेश के साथ। तो भारत जो है सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाती है ये बांग्लादेश के साथ। किसके साथ? बांग्लादेश के साथ जो है भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाती है। नेक्स्ट है, भारत जो है सबसे छोटी स्थलीय सीमा जो है किसके साथ बनाएगी? नेपाल के साथ या भूटान के साथ या चीन के साथ या अफगानिस्तान के साथ। तो भारत जो है सबसे छोटी स्थलीय सीमा बनाएगी अफगानिस्तान के साथ, क्योंकि अफगानिस्तान जो है सबसे दूर में है और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अफगानिस्तान के साथ जो है भारत जो है सबसे छोटी स्थलीय सीमा बनाएगी। नेक्स्ट देखिए, तारे का रंग जो है सूचक है उसका किस चीज़ का, यानी कि उसके ताप का या उसके घनत्व का या उसके द्रव्यमान का या इनमें से कोई नहीं। तो तारे का जो रंग होता है ना, उसका सूचक जो है वो क्या होता है? तो उसका ताप होता है, यानी कि तारे का रंग जो है उसका ताप का सूचक होता है, यानी कि उसका टेम्परेचर का जो सूचक है वो क्या होता है? तारा जब चमकता है, यानी कि तारा कौन सा रंग का है ये कह सकते हैं हम लोग उसके टेम्परेचर के अनुसार से, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत एवं पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा का नाम क्या है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच के सीमा रेखा का नाम क्या है बताइए। तो यहाँ पर देखिए, पहला ऑप्शन दिया हुआ है डुरंड रेखा, दूसरा दिया हुआ है मैकमोहन रेखा, तीसरा दिया हुआ है रेड क्लिफ रेखा और चौथा दिया हुआ है हिंडनबर्ग रेखा। तो भारत एवं पाकिस्तान के बीच जो है कौन सी रेखा है? तो भारत पाकिस्तान के बीच जो है रेड क्लिफ रेखा है। और भारत चीन बोल देगा तो मैकमोहन, ठीक है।
और भारत और अफगानिस्तान बोल देगा तो क्या होगा? डूरंड रेखा होगा। नेक्स्ट देखिए, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन है? तो तीन तरफ से जो है बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन है? त्रिपुरा है। राइट आंसर क्या होगा? त्रिपुरा जो है बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरा हुआ है। नेक्स्ट है, भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश जो है ये कौन है? श्रीलंका है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण जो है किस वर्ष हुआ था? तो रेड क्लिफ रेखा तो मैंने बताया आपको, रेड क्लिफ रेखा जो है भारत और पाकिस्तान के बीच की निर्धारित रेखा है और इसका निर्धारण जो है कब हुआ था? तो इसका निर्धारण जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। नेक्स्ट है देखिए, पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग दिखाई देता है? तो पृथ्वी से अगर हम लोग देखेंगे, यानी कि हम लोग अपने पृथ्वी पर है और पृथ्वी से चंद्रमा का जो भाग है हम लोग को कितना परसेंट दिखाई देता है? तो पृथ्वी से जो है हम लोग चंद्रमा को देख सकते हैं 57%। कितना देखते हैं? 57% ही दिखाई देता है। नेक्स्ट है देखिए, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को किस नाम से जाना जाता है? तो दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को जो है हम लोग क्या नाम से जानते हैं? तो इसका नाम होगा गोरे। ऑप्शन नंबर ए है जो यही राइट हो जाएगा। दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? गोरे कहते हैं। नेक्स्ट है, बिग बैंग के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था किसने? तो बिग बैंग जो थ्योरी था उसका सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने किया था? कार्लटन ने किया था या लालसन ने किया था या जेम्स जीन ने किया था या जॉर्ज लेमेंटर ने किया था? तो बिग बैंग थ्योरी का जो सिद्धांत है इसका प्रतिपादन किया था जॉर्ज लेमेंटर ने। किसने किया था? जॉर्ज लेमेंटर ने। नेक्स्ट है, भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा का नाम क्या है? तो मैंने अभी बताया भारत और चीन के सीमा के बीच की रेखा जो है वो कौन सा होता है? मैकमोहन रेखा होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और रेड क्लिफ रेखा किसका है? भारत और पाकिस्तान का है, यानी कि इंडिया और वर्सेस पोक, ठीक है। और ये और डुरंड रेखा जो है किसके बीच होता है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी की आयु ज्ञात करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो पृथ्वी का अगर आयु हम लोग ज्ञात करना चाहेंगे तो किस विधि से हम लोग ज्ञात कर सकते हैं? क्या हम लोग कार्बन सी फोर्टीन से ज्ञात कर सकते हैं या यूरेनियम डेटिंग विधि से याद कर सकते हैं या आसवन विधि से ज्ञात कर सकते हैं या इनमें से कोई नहीं? तो कार्बन फोर्टीन से जो है हम लोग जीवाश्म का अध्ययन करते हैं तो ये नहीं होगा। तो यूरेनियम डेटिंग जो पद्धति होती है इससे हो जाएगा, क्योंकि यूरेनियम डेटिंग से जो है हम लोग क्या करते हैं, पृथ्वी की आयु का आकलन कर सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए, आदम पुल जो है किन दो देशों के मध्य स्थित है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है भारत एवं म्यांमार, दूसरा ऑप्शन है भारत एवं श्रीलंका, तीसरा ऑप्शन है भारत एवं नेपाल और चौथा ऑप्शन है भारत और चीन। तो आदम पुल जो है किसके बीच होगा? क्योंकि देखिए यहाँ पर जो रामायण था, जब राम सीता जी को हरण कर लिया गया था तो राम जी जो है श्रीलंका गए थे और श्रीलंका जो है ये देखिए भारत का अंतिम छोर है ये, और यहाँ से जो है उन्होंने वो क्या किया था, आदम पुल बनाए थे पत्थर को फेंक फेंक के। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन? भारत और श्रीलंका। तो भारत और श्रीलंका के बीच जो है ये आदम पुल स्थित है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी पर दिन रात बराबर होता है कब? तेईस सितंबर को, इक्कीस मार्च को, या तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च दोनों तिथि को, या सोलह अगस्त को। तो देखिए, पृथ्वी पर जो दिन रात बराबर होता है जब, तो वो कौन सा दिन होगा? तो वो होगा इक्कीस मार्च। इक्कीस मार्च को जो है पृथ्वी पर दिन रात बराबर होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, तीन बीघा कॉरिडोर किसको जोड़ता है? तो सोलह नंबर प्रश्न जो था क्या था कि तीन बीघा कॉरिडोर जो है किसको जोड़ता है, ठीक है। यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है भारत एवं श्रीलंका को, या भारत एवं बांग्लादेश को, या भारत एवं चीन को, या भारत एवं पाकिस्तान को। तो चार ऑप्शन में आपको बताना है कि तीन बीघा कॉरिडोर जो है किसको जोड़ता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत एवं बांग्लादेश को जो है तीन बीघा कॉरिडोर जोड़ता है। किसको जोड़ता है? भारत एवं बांग्लादेश जो है ये दोनों एक दूसरे से जुड़ते हैं तीन बीघा कॉरिडोर से। नेक्स्ट है देखिए सत्रह नंबर प्रश्न को, भारत एवं पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता कब हुआ था? तो भारत एवं पाकिस्तान के बीच जो है शिमला समझौता कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ अस्सी में या उन्नीस सौ पचासी में। तो भारत पाकिस्तान के बीच जो है शिमला समझौता जो हुआ था यह हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में भारत एवं पाकिस्तान के बीच जो है शिमला समझौता हुआ था। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी का सुरक्षा बल्ब किसे कहा जाता है? यानी कि पृथ्वी का जो सुरक्षा बल्ब है वो किसे कहते हैं? भूकंप को कहते हैं, या समुद्र तरंग को कहते हैं, या सुनामी को कहते हैं, या ज्वालामुखी को कहते हैं। तो देखिए, पृथ्वी का बल्ब जो होगा वो क्या होगा? अंदर से निकल रहा है ना, तो पृथ्वी का बल्ब क्या होगा? ज्वालामुखी होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? तो प्रकाश वर्ष जो है किसका मात्रक होता है? दूरी का मात्रक होता है, सभी को पता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, किसने कहा था सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है? तो ये कथन जो है किसने कहा सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है कॉपरनिकस, दूसरा दिया हुआ है गैलीलियो, तीसरा दिया हुआ है आर्यभट्ट, चौथा दिया हुआ है ब्रह्मगुप्त। तो ब्रह्मगुप्त है या गैलीलियो है या कॉपरनिकस या आर्यभट्ट, ये किसने कहा था कि सूर्य जो है ब्रह्मांड का केंद्र है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपरनिकस ने ही कहा था कि सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है। नेक्स्ट है देखिए, चंद्र ग्रहण कब लगता है? यानी कि चंद्र ग्रहण जो है कब लगेगा? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच जो है चंद्रमा आती है तब लगेगा चंद्र ग्रहण, या जब सूर्य एवं चंद्रमा के बीच जो है पृथ्वी आएगी तब लगेगा, या जब चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच जो है सूर्य आ जाएगा तब लगेगा, या इनमें से कोई नहीं, या नन ऑफ दिस. तो यहाँ पर देखिए चंद्र ग्रहण कब लगेगा? जब सूर्य और चंद्रमा के बीच जब पृथ्वी आ जाएगा तभी ना। तो सूर्य और चंद्रमा के बीच में आना चाहिए पृथ्वी, तो ऑप्शन नंबर बी में है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी तथा सूर्य के बीच अधिकतम दूरी 4 जुलाई को होती है, इसे किस नाम से जाना जाता है? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है उपसौर, दूसरा दिया हुआ है प्रकाश मंडल, तीसरा दिया हुआ है सौर कलंक और चौथा दिया हुआ है अपसौर। देखिए पृथ्वी तथा सूर्य के बीच जो है अधिकतम दूरी जो है 4 जुलाई को होती है और इसे जो है किस नाम से जानते हैं हम लोग? इसे जो है हम लोग अपसौर के नाम से जानते हैं। यानी कि देखिए जब दूर होगा तो क्या होगा? अपसौर होगा, और पास जब होगा तो क्या होगा? उपसौर होगा, ठीक है, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी पर सबसे लंबा दिन कब होता है? 21 जून एवं 22 दिसंबर को, या 8 जून एवं 8 मार्च को, या 8 दिसंबर एवं 5 अप्रैल को, या इनमें से कोई नहीं। तो पृथ्वी पर जो है सबसे लंबा दिन जो है कब होगा? तो पृथ्वी पर सबसे लंबा दिन जो है 21 जून और 22 दिसंबर को होता है। कब होता है? क्योंकि देखिए हम लोग 25 दिसंबर को मनाते हैं क्रिसमस डे, और वो जो है सबसे बड़ा दिन होता है, तो उससे पहले जो है हम लोग का 22 दिसंबर को ही जो है बड़ा दिन हो जाता है। उसके बाद से जो है 25 तक, मतलब 22 से ही चलता है बड़ा दिन लास्ट तक, ठीक है। तो यहाँ पर जो है यहाँ से हम लोग इसका अनुमान लगा सकते थे कि ये दिसंबर वाला ही होगा, ठीक है, 21 जून एवं 22 दिसंबर को होगा। नेक्स्ट है, ब्रह्मांड से संबंधित अध्ययन क्या कहलाता है? तो ब्रह्मांड से संबंधित जो अध्ययन है वो क्या कहलाएगा? मेट्रोलॉजी कहलाएगा, या सिस्मोलॉजी कहलाएगा, या कॉस्मोलॉजी कहलाएगा, या ग्राफोलॉजी कहलाएगा। तो ब्रह्मांड से संबंधित जो भी अध्ययन है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं कॉस्मोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी के भूपर्पटी के निर्माण में कितने प्रतिशत ऑक्सीजन तत्व का योगदान है? यानी कि पृथ्वी पर जितने भी भूपर्पटी है, यानी कि जितने भी जमीन स्थल है, उसके निर्माण में कितना प्रतिशत जो है ऑक्सीजन तत्व का योगदान है, यानी कितना परसेंट जो है ऑक्सीजन हम लोग के वायुमंडल में स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छियालीस पॉइंट एट्टी, छियालीस पॉइंट एट जीरो परसेंट जो है ऑक्सीजन जो है भूपर्पटी के निर्माण में जो है पृथ्वी पर इसका ऑक्सीजन का योगदान है। ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, पृथ्वी एवं सूर्य के मध्य न्यूनतम दूरी जो है 3 जनवरी को होता है, इसे जो है हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो हम लोग ने पढ़ा था पहले कि जब दूर होगा तो क्या कहेंगे? अपसौर कहेंगे, और पास जब होगा तो उसे क्या कहेंगे? उपसौर कहेंगे। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, खगोलीय दूरी मापने का सबसे बड़ा मात्रक क्या है? क्या ये पार्सेक है, क्या प्रकाश वर्ष है, या प्रकाश मंडल है, या इनमें से कोई नहीं? तो खगोलीय दूरी को मापने के लिए जो सबसे बड़ा मात्रक है ये कौन सा मात्रक है? तो ये है पार्सेक, यानी कि जो हम लोग मापते हैं प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष का ही ये बड़ा रूप है पार्सेक, ठीक है। और, और एक पार्सेक के बराबर जो है कितना होता है प्रकाश वर्ष? तो एक पार्सेक के बराबर जो है प्रकाश वर्ष होता है 3.26 प्रकाश वर्ष होता है। यानी कि एक पार्सेक अगर हम बोलेंगे तो एक पार्सेक के इक्वल टू हम क्या ले सकते हैं? 3.26 प्रकाश वर्ष ले सकते हैं, यानी कि लाइट ईयर, ठीक है।
तो नेक्स्ट है देखिए, सूर्य ग्रहण कब लगता है? जब सूर्य चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच आती है तब, या जब सूर्य और चंद्रमा के बीच जो है पृथ्वी आएगी तब। तो प्रश्न था सूर्य ग्रहण कब लगता है, तो पहला ऑप्शन क्या था? जब सूर्य चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच आती है तब, या जब सूर्य और चंद्रमा के बीच जो है पृथ्वी आती है तब, यानी कि जब सूर्य जो है चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच आ जाएगी तब लगेगा सूर्य ग्रहण, या जब सूर्य और चंद्रमा के बीच जो पृथ्वी आ जाएगी तब लगेगा, या जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच जो चंद्रमा आएगी तब लगेगा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जब सूर्य और पृथ्वी के बीच जो है चंद्रमा आ जाएगी तब क्या लगेगा? सूर्य ग्रहण लगेगा। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, तारामंडलों की कुल संख्या कितनी है? तो तारामंडल जितने भी हैं उसकी कुल संख्या कितनी है? क्या ये पचहत्तर है, क्या ये अस्सी है, क्या ये एट्टी नाइन है, क्या ये नाइन्टी फाइव है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तारामंडल की कुल संख्या जो है कितनी है? एट्टी नाइन है। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पाकिस्तान एवं अफगानिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो मैंने आप लोगों को बताया था कि जो डुरंड रेखा होता है ये क्या होता है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की सीमा रेखा है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैकमोहन रेखा किसका है? तो मैकमोहन रेखा जो है भारत और चीन के बीच है। रेड क्लिफ रेखा किसके बीच है? भारत और पाकिस्तान के बीच है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, दुग्ध मेखला क्या है? तो मिल्की वे बोलते हैं इसे, ठीक है, मिल्की वे, मिल्की वे, ठीक है। तो मिल्की वे जो है क्या होता है? तो दूध मेखला जो है या क्या एक ब्रह्मांड है, क्या एक खगोलीय पिंड है, क्या एक ग्रह है, क्या एक मंदाकिनी है? तो मिल्की वे क्या होता है, यानी कि दूध मेखला जो है क्या है, या एक मंदाकिनी है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, एक पार्सेक बराबर जो है कितना होता है, यानी एक पार्सेक इजकल टू हम कितना प्रकाश वर्ष लिख सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष। मैंने अभी आपको बताया था कि एक पार्सेक इजकल टू हम लोग बोलते हैं थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष होता है, ठीक है। तो एक पार्सेक इजकल टू कितना होगा? थ्री पॉइंट टू सिक्स प्रकाश वर्ष। नेक्स्ट है, आकाशगंगा की आकृति जो है कैसी है? तो आकाशगंगा की आकृति जो है कैसा है? सर्पिलाकार है या आयताकार है या वर्गाकार है या चतुर्भुजाकार है? तो यहाँ पर देखिए आकाशगंगा जो है ये कैसा है? सर्पिलाकार है, ठीक है, सर्पिलाकार का होता है आकाशगंगा। <clears throat> नेक्स्ट देखिए, सबसे चमकीला तारामंडल कौन है? तो सबसे चमकीला जो तारामंडल है वो कौन है? हाइड्रा है या देवयानी है या दूध मेखला है या सेंट्रस है, सेंट्रस है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सबसे चमकीला तारामंडल जो कौन हो जाएगा? सेंट्रारस हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास लगभग कितना है? यानी अप्रॉक्स में बताना है कि पृथ्वी का जो ध्रुवीय व्यास है वो कितना है। क्या ये बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर है, क्या ये दस हज़ार छः सौ साठ किलोमीटर है, या बारह हज़ार सात सौ छप्पन किलोमीटर है, या बारह हज़ार सात सौ तेरह किलोमीटर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी का जो ध्रुवीय व्यास है यह लगभग यानी अप्रॉक्स में जो है बारह हज़ार सात सौ चौदह किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर ए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, पृथ्वी का विषुवतीय व्यास एवं ध्रुवीय व्यास में कितना किलोमीटर का अंतर है? तो पृथ्वी का जो विषुवतीय व्यास है और ध्रुवीय व्यास है इसके बीच जो है कितने किलोमीटर का अंतर होता है? तो यहाँ पर दिया हुआ है चालीस किलोमीटर, बयालीस किलोमीटर, छप्पन किलोमीटर और छिहत्तर किलोमीटर। तो इसमें कौन सा होगा? तो पृथ्वी का विषुवतीय व्यास एवं ध्रुवीय व्यास में जो है कितना किलोमीटर का अंतर है? यह है बयालीस किलोमीटर का अंतर इसमें, ठीक है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान कितना होता है? तो पृथ्वी की अपेक्षा जो है चंद्रमा का द्रव्यमान कितना होगा? एक बाय इक्यासी होगा। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, कॉपरनिकस किस देश का निवासी था? क्या ये इंग्लैंड के थे, क्या ये यूएसए के थे, क्या ये फ्रांस के थे, या यह पोलैंड से थे? तो कॉपरनिकस जो थे यह थे पोलैंड के निवासी। कहाँ के थे? पोलैंड के निवासी थे। नेक्स्ट है देखिए, पड़ोसी देश की सीमा से लगने वाले राज्य कितने? देखिए पड़ोसी देश की सीमा से लगने वाले जो राज्य है उसकी संख्या कितनी है? तो क्या ये दस संख्या है, क्या ये चौदह है, क्या ये सत्रह है, क्या ये बाईस है? तो पड़ोसी देश की सीमा से लगने वाला राज्य जो है वो कितना है? सत्रह है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, मैकमोहन रेखा का निर्धारण जो है किस वर्ष हुआ था? तो मैकमोहन रेखा का निर्धारण जो है यह कब हुआ? उन्नीस सौ पाँच में, उन्नीस सौ चौदह में, उन्नीस सौ अठारह में या उन्नीस सौ चौबीस में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैकमोहन रेखा जो है किस किस के बीच है बताइए पहले। भारत और चाइना के बीच है, यानी कि इंडिया और चाइना के बीच में है, और इसका जो है निर्धारण जो है उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, पृथ्वी का जो है कितना प्रतिशत भाग जल है? तो सभी को पता होगा कि पृथ्वी पर जो है इकहत्तर परसेंट जल है। कितना है? इकहत्तर परसेंट जो है भाग जल है। नेक्स्ट है देखिए, किसने कहा था पृथ्वी गोल है? कॉपरनिकस ने कहा था, या पाइथागोरस ने कहा था, या केपलर ने कहा था, या रदरफोर्ड ने कहा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए पृथ्वी गोल है इस वाक्य को कहा था पाइथागोरस ने। किसने कहा था? पाइथागोरस ने कहा था कि पृथ्वी गोल है। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश दिखाई देता है कैसा? तो अंतरिक्ष यात्री को जो है आकाश जो है काला दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो है वायुमंडल ना रहने के कारण जो है उसे वहाँ पर काला दिखाई देता है उसका अंतरिक्ष अंतरिक्ष यात्री को जो है वहाँ का आकाश जो है अंतरिक्ष में काला दिखाई देता है, इसी कारण से। अब हम लोग जो है सेट फोर को पढ़ेंगे। तो तो देखिए पहला प्रश्न है, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक जो है किसे माना जाता है? क्या ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को माना जाता है, या डॉक्टर विक्रम साराभाई को जाना जाता है, या सतीश धवन को माना जाता है, या कल्पना चावला को? तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक जो है डॉक्टर विक्रम साराभाई को माना जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वास्को डी गामा किस देश का निवासी था? तो वास्को डी गामा जो है क्या ये स्पेन के निवासी थे, क्या ये हॉलैंड के निवासी थे, क्या ये पुर्तगाल के थे, या इटली के थे? तो वास्को डी गामा जो थे ये कहाँ के निवासी थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वास्को डी गामा जो थे पुर्तगाल के निवासी थे। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध का जन्म जो है कब हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जो जन्म है यह कब हुआ? 540 ईसा पूर्व में, या 550 ईसा पूर्व में, या पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, या 580 ईसा पूर्व में? तो गौतम बुद्ध का जो जन्म है यह कब हुआ? तो गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम मिसाइल कौन है? तो भारत का जो प्रथम मिसाइल है क्या ये अग्नि है, क्या ये त्रिशूल है, क्या ये आकाश है, या पृथ्वी है? तो भारत का जो प्रथम मिसाइल है यह कौन है? तो भारत का प्रथम मिसाइल जो है ये पृथ्वी है। ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, आकाश मिसाइल मार करती है कैसे? पृथ्वी से पृथ्वी पर, या आकाश से हवा में, या ज़मीन से हवा में, या हवा से ज़मीन में? तो आकाश मिसाइल जो है यह कैसे मार करती है? ज़मीन से हवा में मार करती है। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आकाश से ही मुझे मालूम चल रहा है कि ये आकाश में जाएगी तो ज़मीन से हवा में जाएगा, तभी तो ये मिसाइल जो है ज़मीन से हवा में मार कर रही है, ठीक है, इससे साफ हो जाता है। ऐसे भी इसको याद रख सकते हैं, यानी कि आकाश मिसाइल अगर जब भी बोल दे आपको तो कैसे मार करेगी? तो ज़मीन से हवा में मार करेगी, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए, प्लासी का युद्ध जो है कब हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन या सत्रह सौ चौंसठ या सत्रह सौ पचासी या सत्रह सौ पंचानवे। तो प्लासी का युद्ध जो है यह कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, बक्सर का युद्ध जो है कब हुआ था? तो बक्सर का युद्ध जो बताना है आपको, तो बक्सर का युद्ध कब हुआ? तो बक्सर का युद्ध जो है सत्रह सौ सत्तावन में हुआ, या सत्रह सौ चौंसठ में हुआ, या सत्रह सौ इकसठ में हुआ, या सत्रह सौ चौरासी में हुआ। इसमें तो है देखिए यहाँ पर देखिए सत्रह सौ सत्तावन दे दिया गया है, तो ये जो है कब हुआ? प्लासी का युद्ध हुआ था, ये नहीं होगा, ठीक है। सत्रह सौ चौंसठ में होगा, क्योंकि सत्रह सौ चौंसठ में ही जो है बक्सर का युद्ध लड़ा गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? क्या ये 1905 में किया गया था, या 1906 में, या 1907 में, या 1908 में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुस्लिम लीग की स्थापना जो है 1906 ईस्वी में की गई थी।
नेक्स्ट देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो का मुख्यालय जो है कहाँ पर स्थित है? तो हेडक्वार्टर पूछ दिया है ना, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का जो है मुख्यालय कहाँ है? क्या ये हैदराबाद में है या बेंगलुरु में है या कलकत्ता में है या मुंबई में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो इसरो का मुख्यालय है कहाँ है? बेंगलुरु में है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, कौन एक टैंक रोधी मिसाइल है? तो कौन एक टैंक रोधी मिसाइल है? नाग है या पृथ्वी है या त्रिशूल है या अग्नि है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाग जो है ये एक टैंक रोधी मिसाइल है। नेक्स्ट देखिए, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? तो देखिए सभी को पता होगा कि प्रथम विश्व युद्ध जो है यह कब से कब तक चला? यह 1914 से लेकर के 1918 तक चला था। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अस्त्र मिसाइल कहाँ से कहाँ मार करती है? तो ये अस्त्र मिसाइल जो होती है ये कहाँ से कहाँ पर मार करेगी? तो इसका राइट आंसर देखिए क्या हो जाएगा, हवा से हवा में मार करती है ये अस्त्र मिसाइल, ठीक है। तो देखिए आप लोगों ने देखा होगा कोई भी रामायण में या महाभारत में आप लोग देखिएगा, जब भी भगवान लोग भगवान और असुरों में युद्ध होता है तो अस्त्र वो लोग फेंकते थे पहले ऊपर ऊपर, ठीक है। और अस्त्र कहाँ पे लड़ा जाता था? हवा से हवा में होता था ना, यानी कि हवा में ही वो मार करता था और अपना पावर दिखाता था। तो ये क्या हो जाएगा, हवा से हवा में, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं, हवा से हवा में मार करता है अस्त्र मिसाइल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए तेरह नंबर प्रश्न को, भारतीय मिसाइल कार्यक्रम के जनक जो है किसे कहा जाता है? तो भारतीय मिसाइल कार्यक्रम के जो जनक हैं यह किसको कहा जाएगा? होमी जहांगीर भाभा को या सतीश धवन को या डॉक्टर विक्रम साराभाई को या डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को। तो भारतीय मिसाइल कार्यक्रम के जनक जो है यह कहा जाता है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को। ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो असहयोग आंदोलन जो है गांधी जी ने चालू किया था और इसको स्टार्ट हुआ था, मतलब ये जो चालू हुआ था, शुरू हुआ था, इसकी शुरुआत हुई थी 1920 ईस्वी में, यानी कि असहयोग आंदोलन जो है 1920 में शुरू हुआ था। नेक्स्ट देखिए, असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने कब वापस ले लिया? तो असहयोग आंदोलन जो है शुरू हुआ था 1920 ईस्वी में, ठीक है, तो ये नहीं होगा। तो असहयोग आंदोलन को जो है गांधी जी ने जो है कब वापस ले लिया? तो इसको गांधी जी ने जो है 1922 ईस्वी में वापस ले लिया। 1915 भी नहीं होगा क्योंकि ये तो स्टार्ट ही नहीं हुआ था उस वक्त, ठीक है। तो एक ही ऑप्शन बचाता है कि 1922 ईस्वी तक, यानी कि दो साल तक चला था और 1922 ईस्वी में जो है गांधी जी ने वापस ले लिया था असहयोग आंदोलन को। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन होगा? यूरी गार्गिन होगा या राकेश शर्मा होगा या अलेक्सी लियानोव होगा या नील आर्मस्ट्रांग होगा? तो अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति जो है कौन है? तो अंतरिक्ष में पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति जो है यूरी गार्गिन था। कौन था? Yuri Gagarin. Next है देखिए, शक संवत जो है कब शुरू किया गया था? तो शक संवत जो है यह किया गया था शुरू बहत्तर ईसा पूर्व में। कब किया गया था? बहत्तर ईसा पूर्व में जो है शक संवत का शुरुआत हुआ था।
नेक्स्ट है देखिए, दागो और भूल जाओ के नाम से किस मिसाइल को जाना जाता है? तो दागो और भूल जाओ के नाम से जो है किस मिसाइल को हम लोग जानते हैं? तो इसका ऑप्शन दिया हुआ है देखिए, पृथ्वी, अग्नि, अस्त्र और नाग। तो दागो और भूल जाओ के नाम से जो है हम लोग जानते हैं कि नाग जो है एक टैंक रोधी मिसाइल है, और टैंक रोधी मिसाइल जो क्या करता है, दाग देता है किसी को, ठीक है, तो किसी को दाग देता है और उसको भूल जाता है, ठीक है, मतलब कि उसको दाग देगा तो उसको वापस नहीं कर सकते। तो टैंक रोधी जो मिसाइल है वो कौन है? नाग है। तो ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा, दागो और भूल जाओ जो है हम लोग कहते हैं मिसाइल, नाग मिसाइल को, ठीक है। चीन की क्रांति कब हुई थी? यानी कि चाइना का जो क्रांति हुआ था, चीन की क्रांति, ये कब हुआ था? 1905 में हुआ था या 1911 में या 1921 में या 1924 में? तो चीन की क्रांति जो है यह हुआ था 1911 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी मिसाइल का प्रथम परीक्षण कब हुआ था? तो पृथ्वी मिसाइल जो है इसका परीक्षण जो है कब हुआ? क्या यह 1974 में हुआ या 1980 में हुआ या 1988 में हुआ या 1995 में हुआ? तो पृथ्वी मिसाइल का प्रथम परीक्षण जो है यह हुआ था 1988 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन है? तो अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला जो है कौन थी? वेलेंटीना तेरेस्कोवा या सुनीता विलियम्स या कल्पना चावला या डेनिस टीटो। तो अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला जो है ये कौन थी? तो ये थी Valentina Tereshkova. Option number A जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए, पानीपत का जो प्रथम युद्ध है कब लड़ा गया था? तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध है यह 1526 ईस्वी में लड़ा गया था। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट है देखिए, प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट कब छोड़ा गया था? तो प्रथम भारतीय उपग्रह जो है आर्यभट्ट क्या ये कब छोड़ा गया था? उन्नीस सौ बासठ में या उन्नीस सौ चौंसठ में या उन्नीस सौ सत्तर में या उन्नीस सौ पचहत्तर में? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। प्रथम भारतीय उपग्रह जो है आर्यभट्ट जो है कब छोड़ा गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर में जो है प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को छोड़ा गया था। नेक्स्ट है देखिए, चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन है? तो चंद्रमा पर जो है मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन था? क्या यह सोवियत संघ था, क्या ये यूएसए था, क्या ये जर्मनी था, क्या ये फ्रांस था? तो चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश जो है यह था कौन था? यूएसए था, अमेरिका। नेक्स्ट नेक्स्ट है देखिए, फ्रांस की क्रांति कब हुई? क्या यह सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ, क्या यह सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ, क्या यह सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुआ, क्या यह अठारह सौ तेरह ईस्वी में हुआ? तो फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांस की क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है देखिए, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है कहाँ पर है? क्या ये त्रिवेंद्रम में है या हैदराबाद में है या बेंगलोर में है या श्रीहरिकोटा में है? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है यह कहाँ पर है? तो यह है श्रीहरिकोटा में। ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है यह कहाँ पर है? क्या यह महाराष्ट्र में है, क्या यह त्रिवेंद्रम में है, क्या यह गुजरात में है, क्या यह आंध्र प्रदेश में है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है यह जो है कहाँ है? यह है त्रिवेंद्रम में। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, सर्वाधिक समय तक अंतरिक्ष में रहने वाले महिला कौन है? तो सर्वाधिक समय तक जो है अंतरिक्ष में रहने वाले महिला कौन था? क्या ये डेनिस टीटो था या कल्पना चावला या राकेश शर्मा या सुनीता विलियम्स? तो सर्वाधिक समय तक अंतरिक्ष में रहने वाले महिला जो है यह कौन था? तो यह था Sunita Williams. Option number D जो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, रूस की क्रांति किस वर्ष हुई? तो रूस की क्रांति कब हुआ था? 1911 में या सत्रह सौ नवासी में या सत, या 1917 में या उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रूस की क्रांति जो है 1917 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, अर्जुन क्या है? तो अर्जुन जो है ये क्या? तो तीस नंबर जो प्रश्न था क्या था? अर्जुन क्या है? तो अर्जुन क्या एक मिसाइल है, क्या एक रडार है, क्या एक जहाज है, क्या एक युद्धक टैंक है? तो अर्जुन जो है यह एक युद्धक टैंक है। क्या है अर्जुन? एक युद्धक टैंक है। जैसे नाग है उसी तरह से एक युद्धक टैंक है। नेक्स्ट देखिए, पानीपत का जो तीसरा युद्ध है यह कब लड़ा गया था? क्या ये पंद्रह सौ बीस ईस्वी में लड़ा गया था, क्या ये पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में लड़ा गया था, क्या ये पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ा गया था, क्या ये सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में लड़ा गया था? तो पानीपत का तीसरा युद्ध जो है यह लड़ा गया था सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। फर्स्ट युद्ध लड़ा गया था देखिए पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, ठीक है। और सेकेंड युद्ध जो है कब लड़ा गया था? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। और थर्ड जो है सत्रह सौ इकसठ में लड़ा गया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ताशकंद समझौता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में या उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में या उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में या उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। तो ताशकंद समझौता जो है यह कब हुआ? तो ताशकंद समझौता जो है उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिजरी संवत का प्रारंभ जो है कब हुआ? क्या ये छः सौ तीस ईस्वी में हुआ था या छः सौ बाईस ईस्वी में हुआ था या अंठावन ईस्वी में हुआ था या अठहत्तर ईस्वी में हुआ था? तो हिजरी संवत का प्रारंभ जो है यह हुआ था छः सौ बाईस ईस्वी में। कब हुआ था? छः सौ बाईस ईस्वी में जो है हिजरी संवत का प्रारंभ हुआ था।
नेक्स्ट है देखिए तेजस क्या है? तो तेजस क्या एक रडार है, क्या एक मिसाइल है, क्या एक लड़ाकू विमान है या एक टैंक है? तो तेजस जो है क्या है? तेजस एक लड़ाकू विमान है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए पानीपत का द्वितीय विश्व युद्ध जो है कब लड़ा गया था? पानीपत का दूसरे युद्ध जो है कब लड़ा गया था? मैंने अभी आप लोगों को बताया कि पानीपत का दूसरा युद्ध जो है पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ा गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फर्स्ट जो पानीपत का युद्ध था ये कब लड़ा गया था? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, तो ऑप्शन नंबर सी में है। और थर्ड जो है कब लड़ा गया था? तो थर्ड लड़ा गया था देखिए सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में, ठीक है। फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ये सेकेंड है पंद्रह सौ छप्पन और ये थर्ड है सत्रह सौ इकसठ, ठीक है, तीनों याद रखिएगा। नेक्स्ट है प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक कौन है? तो प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक जो है कौन है? विक्रम सेठ या जॉन विलियम्स या कर्नल गद्दाफी या डेनिस टीटो। तो प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक जो है यह कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डेनिस टीटो जो थे ये प्रथम अंतरिक्ष पर्यटक थे। नेक्स्ट है तराइन का द्वितीय विश्व जो है कब लड़ा गया था? तो तराइन का जो द्वितीय युद्ध था यह लड़ा गया था ग्यारह सौ बानवे में। और तो तराइन का प्रथम युद्ध जो है यह ग्यारह सौ इक्यानवे में लड़ा गया था, फर्स्ट वाला है इसका, ठीक है। और तराइन का द्वितीय जो है कब लड़ा गया? ग्यारह सौ बानवे में। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और नेक्स्ट है देखिए द्वितीय विश्व युद्ध जो है कब से कब तक लड़ा गया था? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है उन्नीस सौ चालीस से छियालीस, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है उन्नीस सौ बयालीस से अड़तालीस और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है उन्नीस सौ चौवालीस से पचास तक। तो द्वितीय विश्व जो है कब से कब तक लड़ा गया? तो, तो द्वितीय विश्व जो है उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस तक लड़ा गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन है? क्या यह सुनीता विलियम्स है, क्या ये कल्पना चावला है, क्या ये राकेश शर्मा है या इनमें से कोई नहीं? तो देखिए अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन होगा? तो अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय जो है राकेश शर्मा होगा। ऑप्शन नंबर सी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए चंद्रमा पर मानव को पहुंचाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान कौन है? तो चंद्रमा पर मानव को पहुंचाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान जो है ये कौन है? लूना फाइव है या लूना नाइन है या अपोलो टेन है या अपोलो इलेवन है? तो चंद्रमा पर मानव को पहुंचाने वाला प्रथम अंतरिक्ष यान जो है यह कौन है? यह अपोलो इलेवन है। ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता जो है उन्नीस सौ तीस ईस्वी में या उन्नीस सौ बत्तीस में या उन्नीस सौ उनतीस में या उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था। तो चार ऑप्शन है, बताइए कौन सा होगा। तो गांधी इरविन समझौता जो है यह कब हुआ था? यह हुआ था उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए क्रिप्स मिशन भारत कब आया था?
पहला ऑप्शन दिया हुआ है 1942, दूसरा दिया हुआ है 1932, तीसरा दिया हुआ है 1600 और चौथा दिया हुआ है 1946। तो क्रिप्स मिशन जो है भारत कब आया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रिप्स मिशन जो है भारत आया था 1942 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ था? तो विक्रम संवत जो है कब प्रारंभ हुआ? 78 ईसा पूर्व में या अंठावन ईसा पूर्व या 78 ईस्वी में या अंठावन ईस्वी में? तो विक्रम संवत जो है यह प्रारंभ हुआ था, यह हुआ था अंठावन ईसा पूर्व में। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, चंद्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो चंद्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? राकेश शर्मा या नील आर्मस्ट्रांग या यूरी गार्गिन या वलेंटीना तेरेस्कोवा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चंद्रमा पर पैर रखने वाला प्रथम व्यक्ति जो था कौन था? नील आर्मस्ट्रांग था। ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान जो है ये कहाँ है? त्रिवेंद्रम में है या हैदराबाद में या देहरादून में या अहमदाबाद में? चौथा ऑप्शन दिया हुआ है अहमदाबाद, ये छुप गया है। तो भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान जो है यह कहाँ है? तो यह है देहरादून में। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान जो है कहाँ है? देहरादून में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा 45 का।